नमस्कार बहुत स्वागत है आप सभी का आप देख रहे हैं टॉप नियूज में संदीप चलिए शुरू करें खबरों का सिलसिला क्या गुज्राचुनाव में मोदी को हराने के लिए पाकिस्तान में साजिश रची गई इस्तवाल के जवाब में जमुकश्मीर के पूर्मुक्यमंत्री फारुक अग्दुल्ला ने प्रधान मंत्री मोदी पर तंस कसते हुए कहा है कि मोदी खुद खाना खाने के लिए पाकिस्तान गए थे तब क्या किसी ने उनके खिलाफ साजिश की थी उन्होंने कहा कि पाकिस्तान कोई साजिश नहीं करता कॉंग्रेस की हार पर अब्दुला ने मणी शंकर अयर का नाम लिए बगैर कहा कि अगर कुछ लोग गलत बाते नहीं करते तो कॉंग्रेस गुजराचुनाव जीत सकती थी पार्टी ने वहां अच्छा प्रदर्शन किया है गुजराच विधान सभा चुनाव में बीजेपी को जीत तो मिल गई लेकिन इस जीत के बाद भी पार्टी की राजिस सभा की सीटें कम हो जाएंगी अगले साल मार्च में संसत के उच्छ सदन में पचास नए सदस्य देश के चौधा राजियों से चुने जाएंगे इन मेंसे चार सीटे राजिस सभा की गुजराच के कोटे से हैं 99 सीटों पर विधान सभा में जीत दर्च करने के बाद अब चार में से सिर्फ दो ही सीटों पर बीजेपी का कबजा रह जाएगा बाकी दो सीटें कॉंग्रस के खाते में जाएंगी राजिस सभा की चार सीटों पर गुजराच के चारों प्रतिनिधी अगले साल यानि 2018 में रेटायर होने जा रहे हैं इन में वित्तमांत्री आरुंजेटली, पुरुशुत्तम रुपाला, मनसुप मानवडिया और शंकर भाई वेगार शामिल है अगर आप अपने मुबाइल नंबर का सर्विस प्रुवाइडर बदलना चाहते हैं तो हो सकता है कि अब इसके लिए आपको सिर्फ चार रुपे खर्च करने पड़े टेलिकॉम रेगुलेटरी अथॉरिटी ओफ इंडिया यानि ट्राई ने मुबाइल नंबर पॉर्टिबिल्टी फी को मौजूदा 19 रुपे से घटा कर जादा से जादा 4 रुपे रखने का प्रस्ताव दिया है उसने संबन्दित पक्षों से 29 दिसंबर तक इस प्रस्ताव पर अपनी राय देने को कहा है ट्राई की दलील है कि मुबाइल नंबर पॉर्टिबिल्टी प्रोवाइडर्स की ओपरेशनल कॉस्ट पिछले दो सालों में घटी है जबकि पोर्टिंग के अनुरोधों की संख्या बढ़ी है और इसे देखते हुए प्रती ट्रांजेक्शन जादा कॉस्ट रखने का कोई मतलब नहीं चिन्ने के एक अस्पताल में रविवार रात एक अजीबो घरीब घटना हुई जब एक ब्यापारी अपनी लगजरी फोर विलर ओडी को पार्क कर एम्बुलेंस से अपने घर चला गया पुलिस ने बताया कि रविवार रात करिब देड़ बजे मिथिल नाम का एक शक्स अपने दोस्त को लेकर चिन्ने के नगुम बक का मस्पताल आया था जिसे मामुली चोट आई थी पुलिस के मताबिक अपने दोस्त को भरती कराने के बाद वो व्यक्ति वापस पार्किंग एरिया में जब लोटा तो अपनी गाड़ी ना ले जाकर वहाँ पर खड़ी एम्बुलेंस को ड्राइब करके अपने घर चला गया एम्बुलेंस का ड्राइबर गाड़ी में ही चाभी भूल गया था कमेडियन से एक्टर बने कपिल शर्बा की दूसरी फिल्म फिरंगी बॉक्स ओफिस पर बुरी तरफ लॉप हो गई फिल्म की ऐसा फलता से कपिल निराश है और उनकी नराजगी फिल्म के समिक्षकों से है एक प्रमोशनल इंटरव्यू के दौरान कपिल ने कहा कि लोग अगर समिक्षकों की बात सुनने लग जाएं तो अच्छी और साफ सुतरी फिल्म तो देखी नहीं पाएंगे कपिल ने कहा कि उन्हें दुख होता है जब अंग्रेजी स्कूलों में पढ़े लिखे पांच से दस फिल्म समिक्षक अपनी राय दर्शकों पर धोपते हैं उन्हें क्या पता हिंदी मीडियम में पढ़े छोटे शेहरों के लोगों को क्या पसंद है समिक्षकों को अपना काम करना चाहिए उन्हें बढ़ा चढ़ा कर फिल्मों की गलतियां नहीं निकालनी चाहिए बिना मतलब फिल्म के बारे में कुछ भी नहीं लिखना चाहिए टॉप निउस में फिलाल इतना ही हमें इजास्त दीजिये लेकिन आप चुड़े रहिए नवहरा टाइम्स ऑनलाइन के साथ आप